नमस्कारम, मित्रो आज हम आपको बताएंगे गाजर खाने के फाइदों के बारे में दोस्तो गाजर हम सब की सहत के लिए बहुत फाइदे बंद होती है आपने देखा कोई जो लोग गाजर का सेवन करते हैं उनकी यहांके काफी हेल्दी रहती है सरीर स्वस्त रहता है, पेट अच्छी से साफ होता है दोस्तो कौन कौन से इसमें पोसक्तत पाए जाते हैं जिससे सरीर को इतनी मदद मिलती है दोस्तो हम आपको आज वीडियो में बताएंगे सबसे पहले आपको यह बताएंगे किसमें कौन कौन से पोसक्तत अच्छे पाए जाते हैं जो सरीर को हेल्दी रखते हैं, फिट रखते हैं अंदर से दोस्तो गाजर दो प्रकार की आती है एक आती हलवे वाली बड़ी गाजर जो इस समय गाजर का सीजन चल ला है और एक आती देसी गाजर यानि की छोटी गाजर वीडियो के अंत में आपको बताएंगे कौन सी गाजर खाना आपके लिए सबसे अच्छा रहेगा छोटी वाली या फिर हलवे वाली बड़ी गाजर दो प्रकार की गाजर आती है आपको हम वीडियो के अंत में बताएंगे वो विशेज ध्यान रखेगा क्यों सारे फायदे आपको गाजर खाने से ही मिलेंगे तो गाजर आपको देखना है कि कौन सी सेवन करनी दोस्तो चलिए दोस्तो वीडियो में श्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक है गाजर खाने के फायदों के बारे में पहले आपको गाजर के पोस्तत्त बताएंगे जो गाजर में पाए जाते हैं इसके बाद आपको फायदों के बारे में दोस्तों बताएंगे इसमें fiber होता है, protein होता है, iron है, calcium है, carbohydrate, zinc, potassium, phosphorus, thymine, copper, कई तरह के vitamins जैसे vitamin A, vitamin C, vitamin D होते हैं जो सरीर को सस्त रखने के लिए जरूरी है, दोस्तों आपने पोस्तत के बारे में जान लिया, जो गाजर में पाए जाते हैं अब आपको हम फाइदों के बारे में बताएंगे, जो गाजर से हम सबको मिलते हैं, इसका पहला फाइदा मिलता है, immunity system boost करें हाँ मित्रो, गाजर में vitamin C पाया जाता है, जिससे रोग प्रतियोदक छमता में ब्रदी होती है, जो लोग बार-बार बिमार पढ़ते वो नहीं पढ़ते हैं, और उनकी immunity system मजबूत होती है इसका दूसरा फाइदा, आखों के लिए फाइदेवन, गाजर आखों के लिए वरदान माना जाता है, इसमें पाय जाने वाला vitamin A और beta के रोटीन आखों की बिमारियों से बचा कर healthy रखता है, आई side को mental रखने के लिए गाजर के रोजाना सेवन से आखों को मजबूती मिलत हैं, जिनके दातों में problem होती है, और वो गाजर का सेवन नहीं कर सकते, तो गाजर का juice पी सकते हैं, वास यह है उसमें fiber थोड़ा कम होता है, मगर पोसकते तो दोस्तों पूरे मिलते हैं, इसलिए अगर वो गाजर नहीं खा पा रहे हैं, तो गाजर का juice पीए, और जो गाजर से पाचन क्रिया बहतर होतीए, मित्रोग जिसको configuration की समस्या है, और जिसको पाचन क्रिया बहतर करनी है, तो गाजर का सेवन करे, इसमें fiber पाया जाता है, जो आपकी पाचन क्रिया को मजबूत करता है, जिसकि खाना भी अच्छे तरीके से पच जाता है, और मल त्यागने मे मदद मिलती है इसका चौता फाइदा हड़ियों को मजबूत करे हा मित्रो गाजर में कैलसियम होता है जो हड़ियों के स्वास के लिए अच्छा होता है जिसकी हड़िया कमजोर है और जिसको कैलसियम की कमी है वो गाजर का सेवन करे फाइदा देखने को मिलेगा हड़िया मज करते हैं इसलिए कच्छी गाजर खाने से सेहत को ज्यादा लाब मिलते हैं मित्रों अगर जिसको चेहरे में चमक बढ़ानी है इसकी नाप की हेल्दी रहेगी इसका छटवा फाइदा वजन घटाने में मदद करें हा मित्रों गाजर में घुलनसील और अंघुलनसील दोनों त तक भरा रहता है इसलिए वजन घटाने वाले लोगों को गाजर का सेवन अवश्च करना चाहिए अम मित्रों आपको बताएंगे गाजर आपको कौन सिखानी है हमने आपको वीडियो की सुरुवात पे बताया था कि गाजर आपको सेवन करना है इतने भी गाजर में फायदे पाया जाते हैं वह सारे की सारे आपको मिलेंगे एक आती है खल वाली घडियो गाजर जो हमने आपको वीडियो के सुरुवात पर बताए था एक आते देशी यानि कि छोटी गाजर हम आपको यह देखी गाजर दिखा रहा है इसलिए हम गाजर लिए थे कि आपको दिखाईए पर ऐसी गाजर होती है यह देशी गाजर होती छोटी यानि कि आप इसको अची भी खा सकते हैं और आप इसका जूस भी पिर सकते हैं यह देशी गाजर होती है दोस्तों यह खाने में बहुत मीठी होती है और लाल होती है इसमें बहुत सारे पोसकत्त होते हैं जो आपको मिलेंगे बड़ी गाजर आपको हलवे वाली मिलेगी देशी गाजर ज्यादा फाइदेबंद होती है आपको जोंसी गाजर मिल पाए असानी से आप उसका प्रयो आपके साथ में share किया है मित्रो मेरी जानकारी आपको पसंद आयो तो please like subscribe और share किजेगा आज के लिए बस इतना ही नमस्कारम